एक खुबसूरत सुभा और क्रिकेट के लिए बहतरीन कंडिशिन्स टेल्स का कॉल कप्तान का और ये टेल्स स्वागत करते हैं आप सभी का आज के इस मैच में दोनों सलामी बरलेबास ग्राउंड पे आते हुए एक अच्छी पार्टनर्शिप करनी होगी यहां इन दोनों को अपने टीम के लिए पावर प्ले की गोशना बल्ले बाजो को यहां तेज गती से रन बटोरने की कोशिश करनी होगी उठा के खेल दिया है गेंध हवा में और एक शांदार छक्का इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसी लिए इतनी दूर गई यह गेंध बेतरीन शॉट बॉल गैप में और यह सिमारे का पार खराब गेंध बाजी का प्रदर्शन लाइन और लेंग्ध बिलकुल काबू में नहीं यहां बॉलर के बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट बोल्ड नजर हटी और गिल्ली उड़ी गेंध को पढ़ने में गलती कर गए बल्ले बाज और अपनी गिल्ली उड़ा बैठे कर दो अगे तेज तरार शॉट गेन सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छक्का ये तो बॉलर ने इन्हें इंविटेशन दिया था और बल्ले बास बिल्कुल नहीं चुके नो बॉल का इशारा अंपायर का ऐसी गलतियां बहुत महेंगी पड़ सकती है छे रन फ्री हिट का पूरा फाइदा उठाया यहां इनके जोन में अगर बॉलिंग करते रहोगे तो ये हर बॉल को बाउंडरी लाइन के पार भेजने की शमता रखते हैं रिस्क लेने की कोशिश गेन हवा में और ये एक छक्का थोड़ी सी रिस्क जरूर ली थी लेकिन रिजल्ट के छेरन बहुत अच्छे लगेंगे तेज गेंग बाज को लाया जा रहा है यहाँ बुरी गेंग बल्लेबाज ने यहाँ पूरा फाइदा उठाया और ये चार रण अच्छे एरियाज में बॉलिंग करने की जरूरत है बॉलर का रिदम आज बिल्कुल नजर नहीं आ रहा बल्ला गुमाया जरूर यहाँ पे लेकिन कोई संपर्क नहीं कर पाएगे इनके साथ अच्छी टाइमिंग लेकिन सीधा फिल्डर के हाथ अंपायर का इशारा थर्ड अंपायर की तरफ बैतरीन गिंद बाजी हो रही है इस चोर से समल कर खिलना होगा बल्ले बाज को फिल्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब खुबसूरट शॉर्ट गेंद स्टैंस की तरफ और ये एक लाज जवाब छक्का इस शॉर्ट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसी लिए इतनी दूर गई ये गेंद एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए एक रन तेजी से पूरा किया बाहर की तरफ निकली गेंद और लगता नहीं यहां गेंद बाज ये एक्सपेक कर रहे थे उठा के खेल दिया है गेंद हवा में और एक शांदार छक्का ये तो बॉलर ने इन्हें इंविटेशन दिया था और बल्ले बाज बिल्कुल नहीं चुके ये ही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की बहुत ही चालाख गेंद बाज हैं ये जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते जादा सिंगल लेने में काम्याब खुपसूरट टाइमिंग कोई फिल्डर मौजुद नहीं वहां बाउंडरी पर और चार रन मिलेंगे अच्छे बल्ले बाजी का प्रदर्शन चार रन बटोरने में फिर से काम्याब बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट फिल्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए एक रन तेजी से पूरा किया विकेट लेने की कोशिश करनी होगी वरना ये मैच जल्दी हाथ से निकल सकता है उठा के खेल दिया और बल्लेबास की उम्मीद को चकना चूर करते हुए सीधे फिल्डर के हाथ बड़िया प्लानिंग जोड़ते हुए और एक्जेक्यूशन का प्रदर्शन यहां गेंदबास का झाल प्योड़ते हाथ झाल यहां खड़िया करना हमया सीधे घ यही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब टीवी अंपायर को बुलाया गया है अच्छी गेन का इंतिजार करना होगा यहां बल्ले बास को थर्ड अंपायर का निरने नॉट आउट टाइमिंग और प्लेस्मेंट का बहतरीन प्रदर्शन बॉल बाउंडरी के तरफ चार रन इस बल्ले बास के खिलाफ आप यहां गेनबाजी नहीं कर सकते यह आपको चौके मारते रहेंगे बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट पुरी ताकत से मारा है वहाँ बॉल बाउंडरी रोप्स की तरफ जाते हुए चार रन गलत लाइन और लेंग्ट और नतीजा वही बॉल सीमा रेखा पार प्रेशर में लग रहे हैं बॉलर आज फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए हवा में खेलते हुए और कैच बहुत ही अच्छी फील्डिंग कप्तान और गेंदबास की प्लानिंग यहां काम आज़े हैं गई बल्लेबास फसे सीधा उनके जाल में तेज तरार शॉट गेंद सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छक्का इनके जोन में अगर बॉलिंग करते रहोगे तो यह हर बॉल को बांडरी लाइन के पार भेजने की शमता रखते हैं रिस्क लेने की कोशिश गेन हवा में और यह एक छक्का थोड़ी सी रिस्क ज़रूर ली थी लेकिन रिजल्ट के छेरन बहुत अच्छे लगेंगे थर्ड अंपायर को बुलाया गया है देखना होगा के उनका डिसिजिन क्या होगा गेंदबास को निराशा थर्ड अंपायर का डिसिजिन बैट्समेन के फेवर में नॉट आउट एक रन तेजी से पूरा किया लो भाईया गेंद आई और गई बल्ला बस हवे में ही गुमता रह गया खुबसूरट शॉर्ट गेंद स्टैंस की तरफ और ये एक लाजवाब चक्का इस शॉर्ट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसी लिए इतनी दूर गई ये गेंद ये ही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की अपने पेस और स्विंग के लिए जाने जाते हैं ये बैतरीन गिंद बाजी हो रही है इस चोर से समल कर खिलना होगा बल्ले बाज को और सीधा फिल्डर के हाथ में बहुत ही अची फिल्ड प्लेस्मेंट यहां कप्तान के दौरा एक पल के लिए उम्मीद तो यही लगा बैठे होंगे बल्ले बाज के बॉल फिल्डर को पार कर जाए मगर अफसोस अब वापस जाना होगा पैविलियन की ओर जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़्यादा सिंगल लेने में काम्याब उठा के खेल दिया है गेन हवा में और एक शानदार छक्का यह तो बॉलर ने इने इंविटेशन दिया था और बल्ले बाज बिल्कुल नहीं चुके तेज़ तरार शॉट गेन सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक शक्का इनके जोन में अगर बॉलिंग करते रहोगे तो यह हर बॉल को बांडरी लाइन के पार भेजने की शमता रखते हैं उठा के खेल दिया और यह ड्रॉप मुश्किल कैश था डाइव जरूर लगाई थी मगर गेन हाथ से निकल गई बैट्समेन को थोड़ा परेशान जरूर करना चाहेंगे अपने लाइन और लेंक से बहुत ही अच्छी गेन बाजी यहां बल्ले बास बिलकुल भी कनेक नहीं कर पाए इस गेन को अंपाइर का इशारा थर्ड अंपाइर की तरफ कोई रन नहीं मिलेगा वहाँ पर गेन बास को निराशा थर्ड अंपाइर का डिसिजिन बैट्समेन के फेवर में नॉट आउट बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट हवा में खेला है किसी और दिन ये एक बाउंडरी बॉल जरूर हो सकती थी मगर आज ये एक विकेट टेकिंग डिलिवरी के लाई जाएगी किसी और एक रख से खेला है फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब बैतरीन शॉर्ट सेलेक्शन बॉल को गैप में डाला है और चार रन मिलेंगे वहाँ अच्छी गेन का इंतजार करना होगा यहां बल्ले बास को बल्ले बास का तेज तरार शॉर्ट गेन सीमा रेखा के तरफ जाती हुई चार रन जिस सरल्टा के साथ इस शॉर्ट को खेला है चार रन तो इनके यहां बनते ही थे फ्री हिट का पूरा फाइदा उठाया यहां बल्ले बास ने और चार रन प्रेशर में लग रहे हैं बोलर आज रिस्क लेने की कोशिश गेन हवा में और यह एक चक्का थोड़ी सी रिस्क ज़रूर ली थी लेकिन रिजल्ट के चेरन बहुत अच्छे लगेंगे देखकर समल कर खेलना होगा अगर यह बाहरी किनारा ले लेता तो बहुत महेंगा पड़ जाता यह शॉट एक खुबसूरत सुभा और क्रिकेट के लिए बहतरीन कंडिशिन्स दोनों सलामी बल्लेबाज ग्राउंड पे आते हुए एक अच्छी पार्टनर्शिप करनी होगी यहां इन दोनों को अपने टीम के लिए तेज गेन बाजी का फैसला पावर प्ले की गोशना बल्लेबाजो को यहां तेज गती से रन बटोरने की कोशिश करनी होगी अच्छी रनिंग बिट्वीन द विकेट्स दो रन लेने में काम्याब अच्छी शोट लेकिन कोई रन नहीं बैतरीन गेन बाजी हो रही है इस छोट से समल कर खिलना होगा बल्लेबाज को अच्छी गेन का इंतजार करना होगा यहां बल्लेबाज को आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता आईए बल्लेबास पुए होगा, नहीं ऄो Nicholas यह है है जोकिवा आईए जिया के लिए भी, है बोल्ड नजर हटी और गिल्ली उडी गेन को पढ़ने में गल्ती कर गए बल्ले बाज और अपनी गिल्ली उड़ा बैठे तेज गेन बाज को लाया जा रहा है यहाँ बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब उठा के खेल दिया है गेन हवा में और एक शांदार छक्का इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसी लिए इतनी दूर गई यह गेन एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए तेज तरार शॉट गेन सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक शक्का यह तो बॉलर ने इन्हें इंविटेशन दिया था और बल्ले बास बिल्कुल नहीं चुके आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता ओवर द विकेट आने का निरनाय गेन बास का रिस्क लेने की कोशिश गेन हवा में और यह एक शक्का इनके जोन में अगर बॉलिंग करते रहोगे तो यह हर बॉल को बाउंडरी लाइन के पार भेजने की शमता रखते हैं बैतरीन गिंद बाजी हो रही है इस चोर से समल कर खिलना होगा बल्ले बास को एक रन तेजी से पूरा किया यही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब खुबसूरट शॉट गें स्टैंस की तरफ और एक लाजवाब छक्का थोड़ी सी रिस्क जरूर ली थी लेकिन रिजल्ट के छेरन बहुत अच्छे लगेंगे उठा के खेल दिया है गें हवा में और एक शांदार छक्का अच्छी गेन का इंतिजार करना होगा है यहां बल्लेबास को तेज तरार शॉट गें सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छक्का इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसी लिए इतनी दूर गई यह गेंद एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए यह एक अच्छा फैसला ओवर दे विकेट गें बाजी करेंगे अब बहुत ही चालाख गेंदबाज हैं यह एक रन तेजी से पुरा किया रिस्क लेने की कोशिष गें अवा में और यह एक छक रम्प्राम्छ नहिसा है। ये तो बॉलर ने इन्हें इंविटेशन दिया था और बल्ले बाज बिल्कुल नहीं चुके यही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की खुबसूरत शॉट गेंड स्टैंस की तरफ और ये एक लाज जवाब छक्का इनके जोन में अगर बॉलिंग करते रहोगे तो ये हर बॉल को बाउंडरी लाइन के पार भेजने की शमता रखते हैं फील्डिंग में परिवर्तन जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब साइट चेंज करने का फैसला गेंद बास का स्पिनर से अटाक करने की कोशिश उठा के खेल दिया है गेंद हवा में और एक शांदार छक्का थोड़ी सी रिस्क ज़रूर ली थी लेकिन रिजल्ट के छेरन बहुत अच्छे लगेंगे संभल कर खेल रहे हैं यहां बल्ले बास एक अच्छा निर्ने बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कंप्लीट फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब तेज तरार शॉट गेंग सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छक्का इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसी लिए इतनी दूर गई यह गेंद आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता ओवर दविकेट आने का निर्नाय गेंद बास का एक और रन अपने खाते में जोडते हुए विकेट लेने की कोशिश करनी होगी वरना यह मैच जल्दी हाथ से निकल सकता है बैतरीन गेंद बाजी हो रही है इस छोर से समल कर खिलना होगा बल्ले बास को रिस्क लेने की कोशिश गेंद हवा में और यह एक छक्का यह तो बॉलर ने इन्हें इंविटेशन दिया था और बल्ले बास बिल्कुल नहीं चुके एक रन तेजी से पुरा किया अच्छी गेंद का इंतजार करना होगा है यहां बल्ले बास को यही खासियत है इन दोनों बल्ले बास की आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता यह एक अच्छा फैसला ओवर दे विकेट गेंद बाजी करेंगे अब खुपसूरट शॉट गेंद स्टैंस की तरफ और यह एक लाजवाब छक्का इनके जोन में अगर बॉलिंग करते रहोगे तो यह हर बॉल को बाउंडरी लाइन के पार भेजने की शमता रखते हैं स्पिन गेंद बास को मदद जरूर मिल सकती है इस पिछ पर जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट उठा के खेल दिया है गेंद हवा में और एक शांदार छक्का थोड़ी सी रिस्क जरूर ली थी लेकिन रिजल्ट के छेरन बहुत अच्छे लगेंगे टोँ से रिस्कें के जरू बहुत मृतभी नहीं ढ साutetे कहरे के में ऊड़िल्ट है कि तबादा पे खेल के लिए अच्छी शॉट लेकिन कोई रण नहीं तेज तरार शॉट गेन सीमा रेखा की तरफ जाती हुई और एक छक्का आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता अच्का ऩाल या देखते हुआँ रिस्क लेने की कोशिश गेन हवा में और ये एक छक्का इस शॉट में पावर तो था ही लेकिन टाइमिंग भी बड़ी कमाल की रही है इसलिए इतनी दूर गई ये गेन अपने बेस और स्विंग के लिए जाने जाते हैं ये फील्डर से थोड़ा दूर खेले हैं एक रन लेने में काम्याब हवा में खेला है और कैच बहुत ही अच्छी फिल्डिंग बढ़िया प्लानिंग और एक्जेक्यूशन का प्रदर्शन यहां गेंद बास का एक और रन अपने खाते में जोड़ते हुए एक रन तेजी से पुरा किया यही खासियत है इन दोनों बल्ले बाजों की आईए देखते हैं पिछले छे बॉल की दास्ता झाल झाल खुबसूरत शौट गेंद स्टैंस की तरफ और यह एक लाजवाब चक्का यह तो बॉलर ने इन्हें इंविटेशन दिया था और बल्ले बाज बिल्कुल नहीं चुके बैट्समेन को थोड़ा परेशान जरूर करना चाहेंगे अपने लाइन और लेंग से जब भी मैदान में होते हैं डॉट बॉल नहीं खेलते ज़ादा सिंगल लेने में काम्याब बॉल को हलके हाथ से खेला और एक रन कम्प्लीट बैतरीन शॉट बॉल गैप में और ये सिमारे का पार इनके जोन में अगर बॉलिंग करते रहोगे तो ये हर बॉल को बाउंटरी लाइन के पार भेजने की शमता रखते हैं बुरी गेंद बल्लेबाज ने यहां पूरा फाइदा उठाया और ये चार रन शांदार मैच रहा है ये आज बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन आज दोनों टीमों का पूरी तरह पैसा वसूल मैच ये जे हैं दोसी के अजिल सीथे हैं येला ये गार रहा हैं ओए जिय सत्वेश करहा है बल्लेबाबाच्वेशन उन आज़कतर प्रेट शमता हैं झाल झाल झाल